किसी ने क्या खूबसूरत बात कही है कि कल धूप से परेशान थे, आज तकलीफ बारिश से है। शिकायतें बेशुमार हैं, इंसान की आदत में है। जिसकी मस्ती जिंदा है बस उसी की हस्ती जिंदा है, वरना यूं समझ लो वो तो बस जबरदस्ती जिंदा है। नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियां ईश्वर के आशीर्वाद से हमेशा भरी रहे। तो दोस्तों आज बात करेंगे उन लोगों के बारे में जो लोग बहुत ज़्यादा डर में जीते हैं। बहुत सी चिंताएं, बहुत से तनाव उनके मन में हर पल चलते रहते हैं। ऐसा ही एक शिष्य था जो अपनी जिंदगी की बहुत सारी समस्याओं से दुखी होकर अपने गुरु के पास जाता है और उनसे कहता है कि मेरे मन में निरंतर बहुत सारे विचार आते हैं, बहुत सारे विचार ऐसे होते हैं जिनकी वजह से मैं कोई काम ही नहीं कर पाता हूँ। मन हमेशा तनाव से, चिंता से भरा रहता है, हमेशा भविष्य की चिंताएं और खासकर उसमें नकारात्मक विचार ही मेरे दिमाग में आते रहते हैं। मैं इन विचारों की वजह से सही ढंग से काम भी नहीं कर पाता हूँ और अपने काम पर पूरी तरह से ध्यान भी नहीं दे पाता हूँ। अब उसके गुरु ने उसकी बातों को बहुत ध्यान से सुना और कहा, चलो आज मैं तुम्हारी इस समस्या का समाधान थोड़ी दूर चलकर दूंगा। वो अपने शिष्य को लेकर बाहर की ओर आते हैं। चलते चलते वो दोनों एक खेत के पास आ जाते हैं, जहां पर एक किसान बहती हुई नहर से पानी को रास्ता बनाकर खेत तक ले जा रहा था। अब उस गुरु ने जब वो दृश्य देखा तो शिष्य को बड़ी गहराई से दिखाया और फिर बोला कि तुमने इसे देखकर क्या समझा? बेटे, इस बहते हुए पानी को यदि सही दिशा मिल जाए तो ये पानी खेत तक जाकर वहां की फसल को अच्छा कर देगा, लहलहा देगा। यदि आप इसी पानी को सही दिशा नहीं दोगे तो पानी तो अपना रास्ता खुद बनाकर इधर उधर व्यर्थता से चला जाएगा और खेत की सारी फसल बर्बाद हो जाएगी। तो शिष्य ने कहा, बिल्कुल ठीक कहा गुरुदेव आपने। तो आगे उनके गुरु ने कहा, वत्स, जिस तरह बहते हुए पानी को सही दिशा देना जरूरी है, उसी तरह से चलते हुए विचारों को भी सही दिशा देना बहुत जरूरी है। विचार कभी रुक नहीं सकते, ये निरंतर चलते रहते हैं। विचारों को दिशा देना तुम्हारे अपने हाथ में है। तुम चाहो तो उन्हें एक सही राह दे दो, तुम चाहो तो उन्हें अनेक दिशाओं में भटका दो। विचार और मन का बड़ा गहरा संबंध है। मन वहीं जाता है जहां हमारे विचार उसको लेकर जाते हैं, क्योंकि यदि तुमने अपने विचारों को सही दिशा प्रदान नहीं की तो विचार और फिर मन दोनों ही गलत दिशा में ही जाएंगे।
पहले विचार आएगा और फिर तुम्हारा कर्म बनता है और फिर वही आगे की राह बनाता है और फिर असफलता और सफलता मिलती है। विचारों से ही पराये भी अपने हो जाते हैं और विचारों से ही अपने भी पराये हो जाते हैं। वक्त ये कभी न भूलना कि विचार एक महाशक्ति है। सकारात्मक विचारधारा एक वरदान है और नकारात्मक विचारधारा एक महान अभिशाप है। समान विचारों से ही रिश्ते युगों युगों तक रहते हैं और ऐसा कहते हैं कि नहीं कहते कि भाई मेरे और उसके विचार एक दूसरे से नहीं मिलते हैं। तो उसके शिष्य ने कहा, हाँ आप ये बात बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो गुरु ने आगे बोलना शुरू किया, इसलिए हम दोनों के रास्ते अलग अलग हैं। हम ऐसा भी कहते हैं क्योंकि हम अपने विचारों से ही अपनी जिंदगी को एक नया मोड़ दे सकते हैं। दूसरे के विचार भी हमें बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं। इसलिए मेरे प्रिय शिष्य, अपना तन, अपना मन और अपना धन बस अच्छे विचारों में लगा दो, क्योंकि सच्ची सफलता और आत्म शांति हमेशा अच्छे विचारों से आती है। तुम जितने अच्छे विचार करोगे, तुम्हारा जितना सकारात्मक चिंतन होगा, तुम्हारे अंदर के डर भय उतनी जल्दी ही दूर हो जाएंगे।
इसलिए तुम आज से ही इस चीज को अपने जीवन का एक नियम बना लो कि अपने तन और मन सबसे अपने विचारों पर काम करना शुरू कर दो। तुम अपने विचारों को जितना सकारात्मक रखोगे, दुनिया की, समाज की अच्छाइयाँ तुम्हारे पास लौट कर आएंगी। तुम्हारा संपर्क भी उन लोगों से बनना शुरू हो जाएगा जो अच्छा सोचते हैं, क्योंकि हम संसार में जो विचार छोड़ते हैं वैसे ही विचार की शक्तियां हमको आकर्षित करने लगती हैं। इसलिए अपने जीवन को यदि सुधारना चाहते हो, मन में टहल रहे बहुत सारे बुरे डरों से, बुरे विचारों से यदि बचना चाहते हो, तो आज से ही अपने दिमाग को, अपने मन को, अपने विचारों को सकारात्मक दिशा में लगाना शुरू कर दो। निश्चित रूप से तुम्हारे मन के सारे डर आज के बाद से हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे।